हेलो गाइज, आज हम class 12 biology का चौथा चैप्टर जनन स्वास्थ्य, उसके अंतर्गत एक टॉपिक है STD। उस टॉपिक को आज इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। STD यानी जिसे sexually transmitted disease कहते हैं, जिसका हिंदी नाम है यौन संचारित रोग। इसकी परिभाषा इस प्रकार है कि वे रोग जिसका संसरण प्राथमिक रूप से लैंगिक संसर्ग होता है उन्हें सामूहिक रूप से यौन संचारित रोग कहते हैं। यानी ऐसे रोग जिसका संसरण या संक्रमण लैंगिक संसर्ग द्वारा होता है उन्हें यौन संचारित रोग यानी STD कहते हैं। इसके अन्य नाम है रहित रोग, जिसे इंग्लिश में वेनेरियल डिसीजेज कहते हैं। अगला और नाम है इसका जनन मार्ग संक्रमण, जिसे इंग्लिश में रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी RTI कहते हैं। अब रोग कारक के प्रकार के आधार पर STD रोग को निम्न भागों में हम बांट सकते हैं। पहला, जीवाणु द्वारा। अब कौन कौन से ऐसे STD रोग होते हैं जो जीवाणु द्वारा होते हैं, उसके एग्जाम्पल है सुजाक, सिफिलिस, जो जीवाणु द्वारा होते हैं। सुजाक को इंग्लिश में गोनेरिया भी कहते हैं। अब कौन कौन से ऐसे STD रोग होते हैं जो विषाणु द्वारा होते हैं, इसके एग्जाम्पल है herpes, AIDS, hepatitis B. Protozoa द्वारा, यानी कौन कौन से STD रोग है जो प्रोटोजोआ द्वारा होते हैं, उसका उदाहरण है ट्रिकोमोनियासिस। चौथा है जीवाणु से छोटे सूक्ष्म जीव द्वारा यानी क्लेमाइडोमोनियासिस। जीवाणु से छोटे जीव द्वारा कौन कौन से ऐसे रोग होते हैं, जिसका एग्जाम्पल है ट्रैकिडीनिया। ट्रैकिडीनिया जो रोग है वो जीवाणु द्वारा होता है। अब हम देखते हैं STD के लक्षण यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीजेज जो रोग है उसके क्या क्या लक्षण हैं। जननांगों में खुजली आना, जननांगों से तरल पदार्थों का स्राव होना, जननांगों में हल्का दर्द होना, जननांगों के आसपास सूजन, यानी ये लक्षण है जिससे हम STD रोग का पता लगा सकते हैं। अब हम देखते हैं STD के दुष्प्रभाव, यानी STD रोग यदि हो जाता है तो उससे क्या क्या समस्या होने की खतरा रहता है, कौन कौन से खतरे हो सकते हैं हमें। पहला है जननांगों का कैंसर हो सकता है, नपुंसकता आ जाती है यानी बंध्यता, जिसे इंग्लिश में इनफर्टिलिटी कहते हैं। मृत शिशु जन्म यानी STD रोग वाले STD रोग वाली महिला के जो शिशु वो मृत जन्म ले सकता है। अस्थानिक सगर्भता हो सकती है। ये आदि दुष्प्रभाव है जो STD रोग से हो सकते हैं। अब हम पढ़ने वाले हैं रोकथाम के उपाय, यानी STD रोग को किस प्रकार रोका जा सकता है। तो उसके कुछ उपाय हैं। पहला कि किसी अनजान व्यक्ति से संबंध न बनाए, किसी भी अनजान व्यक्ति से संबंध न बनाए। जनन सुरक्षित साधन अपना कर ही करें। जननांगों को स्वस्थ रखें। जननांगों में समस्या होने पर चिकित्सक से सलाह लें। जनन के समय कंडोम का प्रयोग करें। यानी इसको रोकथाम के ये उपाय हैं कि किसी अनजान व्यक्ति से जनन न करें, जनन सुरक्षित साधन अपना कर करें, जननांगों को स्वस्थ रखें और जननांगों से संबंधित कोई समस्या होने पर नर्स या शिक्षक से सलाह लें और जनन करते समय हर समय कंडोम का यूज करें, जिससे STD रोगों से बचा जा सकता है।
How'd you get so far?